आज मैं बना रही हूँ aloo gobhi ki sabji. बहुत ही बढ़िया बन करके तैयार होती है ये और जल्दी भी बनती है जिस तरीके से आज मैं आपको ये बता रही हूँ। इसे बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता और मसाले भी घर के बेसिक मसालों से ही ये बहुत बढ़िया बन करके तैयार हो जाती है। इसे आप लंच में दे सकते हैं, दाल के साथ बना सकते हैं और पराठे पूरी नान के साथ खा सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। aloo gobhi ki sabji बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक गोभी का मीडियम साइज़ का फूल लिया है और इसको हमने बहुत ज़्यादा बड़ा बड़ा नहीं काटना है, छोटे टुकड़ों में ही काटना है। जितना मैंने इसमें साइज़ रखा है इतना ही हमें काटना है। आप चाहें तो इसमें डंठल भी छोटा छोटा काट के डाल सकते हैं अगर आप डंठल पसंद करते हैं गोभी में तो। साथ में लिए हैं चार मीडियम साइज़ के आलू, जिनको मैंने बहुत बड़ा भी नहीं काटा और बहुत छोटा भी नहीं काटा। एक आलू में से मैंने छः टुकड़े कट करे हैं तो इस तरीके से हमने आलू को कट किया है और पानी में इसको डिप कर दिया ताकि आलू जो है काला ना पड़े। अब कढ़ाई में मैं ले रही हूँ सरसों का तेल, तीन से चार टेबल स्पून लिया है मैंने और इसमें हमें गोभी को फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है, आलू को भी फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है, फटाफट से बन करके बहुत बढ़िया तैयार होती है। तो सबसे पहले तेल डाल के हम इसको पका लेते हैं थोड़ा, ताकि सरसों के तेल की जो महक है वो निकल जाए। तो देखिए तेल जो हमने डाला था वो गाढ़ा था तब, अब इसको हाई फ्लेम पे धुआँ आने तक हमें पका लेना है। तो देखिए ये जो है तेल पतला हो गया काफ़ी। यही पहचान होती है तेल की, सरसों के तेल की, कि ये पक गया है। तो गैस को बंद कर देते हैं और फिर इसमें डालेंगे हम बाकी चीज़ें। तो तेल हमने ठंडा कर लिया था, अब इसको दोबारा से हमने थोड़ा सा गर्म किया है और डालेंगे यहाँ सबसे पहले वन टीस्पून जीरा और इसको तड़का लेंगे। वन फोर टी स्पून हींग डालिए, इसको पका लेंगे। अब यहाँ पे डाल रही हूँ मैं एक मीडियम साइज़ की प्याज जिसको मैंने बारीक कट कर लिया है और इसको डाल लेंगे और थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। हल्का सा इसका कलर ये देखिए चेंज हो जाता है। तो अब यहाँ पे हम डाल रहे हैं एक टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट। इसको मैंने कूट लिया है, मोटा मोटा ही कूटा है मैंने इसको। प्याज भुन गई है तो लहसुन अदरक का पेस्ट डाल के अब इसको भी हम पका लेंगे ताकि इसका जो कच्चापन है वो निकल जाए। तो लगभग एक मिनट के करीब हमने लो फ्लेम पे लहसुन और अदरक को भी पका लिया है। अब यहाँ हम डालेंगे सबसे पहले आलू। पानी से आलू को हमने अच्छे से वॉश करके निकाल लिया है और आलू इसमें डाल देंगे और लो मीडियम फ्लेम पर आलू को थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे क्योंकि आलू जो है थोड़ा ज़्यादा टाइम लेता है पकने में गोभी से, तो इसको हम पका लेंगे पहले। तो ये आलू हमने डाल दिए हैं और एक से डेढ़ मिनट लो फ्लेम पे पहले इसको पका लेते हैं। देखिए फ्राई कर लेते हैं हम। अब साथ में डाल देते हैं एक टेबल स्पून नमक ताकि आलू पकते समय इसके अंदर नमक का फ्लेवर आ जाए अच्छे से। अब एक मिनट के करीब हम इसको ढक करके लो फ्लेम पे रख देते हैं ताकि आलू जो है 50 टू 60 परसेंट पक जाए। बाकी के जो आलू इसमें जो पकने में कसर रह जाएगी वो हम गोभी के साथ पकाएँगे। तो ढक देते हैं और एक मिनट बाद इसको चेक करते हैं। तो लो फ्लेम पे पकते पकते आलूओं को एक मिनट के करीब हो गया है, चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए आलू जो है काफ़ी सॉफ्ट हो गए हैं। अब यहाँ पे हम डालेंगे गोभी को।
अभी हमने इसमें कोई पानी नहीं डाला है तो अभी हम इसमें डाल देते हैं गोभी और गोभी को भी थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं। तो गोभी को भी आलू के साथ एक मिनट के करीब हमने फ्राई कर लिया है। अब यहाँ पे डाल रही हूँ मैं आधा टेबल स्पून हल्दी और डाल करके मिक्स कर लेते हैं। साथ में डाल दी है मैंने दो हरी मिर्च को इस तरीके से बीच में कट करके डाल दिया है और एक टेबल स्पून साथ में धनिया पाउडर डाला है। तो ये देखिए मिक्स कर देते हैं सारी चीज़ों को। अब यहाँ पे मैं डाल रही हूँ, अब इसमें मैं डाल रही हूँ आधा टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च और उसके साथ में तीखी लाल मिर्च मैंने दोनों को मिक्स करके यहाँ पे डाला है। कश्मीरी लाल मिर्च कलर के लिए है। आप अगर तीखा इसमें बढ़ाना चाहते हैं तो लाल मिर्च या हरी मिर्च और इसमें आप बढ़ा सकते हैं। अब इसके साथ में यहाँ मैं डाल रही हूँ मटर। ये वन फोर कप के करीब मटर है। आप चाहें तो इसको स्किप कर सकते हैं, लेकिन इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अगर आप चाहें तो इसे ना डालें तो इसको मिक्स कर लेते हैं और थोड़ा सा इसको मिक्स करने के बाद मैंने यहाँ पे डाला है एक टमाटर और मीडियम साइज़ का टमाटर है। इसको मैंने मोटा मोटा रफली कट किया है। बहुत अच्छा लगता है ये इस तरीके से। तो इसको भी थोड़ा सा हमने भून लिया है। अब यहाँ डाल रही हूँ मैं एक टेबल स्पून कसूरी मेथी। इसको मैंने हल्का सा रोस्ट कर लिया है और इसको हम डाल रहे हैं। डाल करके सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और पानी हमें बहुत ज़्यादा इसमें नहीं डालना, थोड़ा सा पानी हमें डाल रही हूँ। तीन से चार टेबल स्पून पानी मैंने यहाँ डाला है और सारी सब्जियों को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं लो फ्लेम पे। और इसमें हमें गोभी को पकाने की और आलू को पकाने की यानी कि फ्राई करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ती। इस तरीके से जब हम सब्ज़ी बनाते हैं ये वाली बहुत बढ़िया बन के तैयार होती है और कम टाइम में बनती है, जल्दी बन जाती है। तो ये देखिए सारी चीज़ों को मिक्स करके हमने ढक करके इसको रख दिया है। थोड़ा सा ही पानी डालना है ताकि सारी सब्जियाँ जो हैं अच्छे से गल जाएँ। लो फ्लेम पे ढक करके रख देते हैं दो मिनट के लिए, फिर चेक करते हैं। दो मिनट के करीब हो गए हैं। तो ये देखिए ये जो है काफ़ी सॉफ्ट हो गए हैं। आलू जो है ये भी काफ़ी सॉफ्ट हैं, गोभी भी सॉफ्ट होने लगी है। दो मिनट के करीब इसको और ढक करके पका लेते हैं। अगर लगे कि सब्ज़ी बहुत ज़्यादा ड्राई हो गई है तो इसमें आप दो से तीन टेबल स्पून पानी इसमें डाल लीजिए। लेकिन बहुत ज़्यादा पानी हमें इसमें नहीं डालना है, नहीं तो गोभी और आलू जो है बहुत ज़्यादा हलवा से बन जाते हैं। तो हमें खिले खिले बनाने के लिए इसमें ज़्यादा पानी हमें नहीं डालना है। तो डाल करके हमने इसको वापस से ढक करके रख दिया है दो मिनट के लिए। देखिए दो से तीन मिनट लगभग होने वाले हैं, चेक कर लेते हैं। तो देखिए मटर भी अच्छे से गल गई है, टमाटर भी सॉफ्ट हो गए हैं, आलू भी जो है अच्छे से गल गए हैं। अब यहाँ पे डाल देते हैं गरम मसाला एक टेबल स्पून और मिक्स कर देते हैं। इसमें हमें ज़्यादा मसालों की ज़रूरत नहीं पड़ती सब्ज़ी में, घर के बेसिक मसालों से ही ये बन जाती है और बहुत ही लाजवाब बन करके तैयार होती है। तो ये देखिए गोभी की सब्ज़ी एकदम बन करके तैयार है। अब डाल देते हैं इसमें हरा धनिया और मिक्स कर देते हैं। ये देखिए गोभी, आलू और मटर अच्छे से गल गए हैं और ये देखिए इसकी रंगत कितनी अच्छी आई है सब्ज़ी की। सब्ज़ी का पानी जो है अच्छे से ड्राई हो गया है और गोभी और आलू देखिए कितने खिले खिले हैं एकदम ये।
आप इसको पूरी पराठे, नान, चावल के साथ खा सकते हैं, दाल के साथ बना सकते हैं, लंच बॉक्स में दे सकते हैं, सफ़र में ले जा सकते हैं और ये वैसे भी बहुत ही बढ़िया बन करके तैयार होती है। तो आप एक बार इस तरीके से गोभी की सब्ज़ी ज़रूर बना के देखिए। जल्दी भी बनती है, कम मसालों से बनती है। recipe अगर पसंद आई हो तो कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइए। ऐसी बहुत सारी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरी लेटेस्ट recipe सबसे पहले आप तक पहुँचे।